बड़ी खबर आरजेडी के खेमे से आ रही है। Anant Singh की पत्नी नीलम कल पटना आएंगी और फ्लोर टेस्ट में आरजेडी का साथ देंगी, सूत्र ऐसी जानकारी दे रहे हैं। नीलम देवी जिनकी नाराजगी की खबरें चल रही थी, लेकिन अभी उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि Anant Singh की पत्नी नीलम कल पटना आएंगी और जब फ्लोर टेस्ट होगा तो वो आरजेडी का साथ उसमें देंगी। नीलम देवी जिनकी नाराजगी को लेकर काफी चर्चा हो रही थी, लेकिन अब ये बात सामने आ रही है, सूत्र जानकारी दे रहे हैं कि कल वो होंगी फ्लोर टेस्ट के दौरान और आरजेडी का साथ देंगी। अभिषेक, तो इसका मतलब ये कि क्या नाराजगी दूर हो चुकी है, उसमें कामयाब हो गई आरजेडी?
देखिए, ये ये नीलम देवी को लेकर के बहुत सारी उहापोह की स्थितियां थीं, उसकी पीछे Anant Singh की भी एक वजह थे, पुराना जो इतिहास रहा है वो भी एक वजह थी, और पिछले भी कई कई बयान अगर आप देखेंगे, इसके पहले भी जो उनके बयान आए हैं उससे आपको लग जाएगा कि ये चीज़ें चल रही थी। लेकिन हमारी जानकारी ये सब चीज़ें लास्ट मोमेंट पर ये मैनेज की गई हैं। कल सुबह वो पहुंचेंगी, जो उनसे बात हुई है कल सुबह यहाँ पहुंचेंगी, वो वो फ्लोर टेस्ट में शामिल होने की बात भी उन्होंने कही है और पार्टी लाइन पर वोट करने की बात कही है। ये सारी बातें अभी तक सामने आई हैं। लेकिन एक बात हमको और समझना होगा, देखिए जो आ, कोशिश ये है, जो सरकार की कोशिश है, सरकार में शामिल जो दल है उनकी ये कोशिश है कि किसी भी तरह से एक सौ अट्ठाईस की आंकड़े को पार किया जाए।
हम्म
वो एक सौ अट्ठाईस पा करके इसको जीतना नहीं चाहते हैं, वो इसको अब ये शक्ति प्रदर्शन का जरिया बन गया है। तेजस्वी यादव भी यही चाह रहे हैं और इधर से भी सरकार के लोग भी यही चाह रहे हैं कि ये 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 बेंचमार्क क्रॉस हो। एक सौ अट्ठाईस अगर क्रॉस होगा उधर तो अगर उधर तो ठीक है, अगर वो बहुमत पा जाते हैं तो सरकार गिर जाएगी, लेकिन यहाँ एक सौ अट्ठाईस अगर क्रॉस होगा तो एक तरह से जो एक एक ये मेंटल गेम होता है कि हमने आप पर बढ़त प्राप्त कर ली है, आपके विधायकों को हमने अपनी ओर खींच लिया है। और दूसरी बात देखिए, समय कम है, उसके बाद जो डिस्क्वालिफिकेशन की बारी आती है, अगर इस तरह कोई कर देता है, चूंकि रिक्वायर्ड डिस्क्वालिफ रिक्वायर्ड संख्या नहीं होगी तो डिस्क्वालिफिकेशन होगा, लेकिन उसमें टाइम लगता है, वो एक लंबी प्रक्रिया का हिस्सा है। स्पीकर आपका अपना होगा और विधानसभा का जो कार्यकाल वो बहुत ज्यादा का नहीं बचा हुआ है, तो हर तरह से जो कानूनी पहलू है वो सेफ साइड है। तो ये एक तरह का शक्ति प्रदर्शन भी है और पूरी कोशिश ये की जा रही है कि एक सौ अट्ठाईस के ऊपर जा।
बिल्कुल
आज हमने संतोष सुमन की बात की, उन्होंने एक सौ सैंतीस का फिगर दिया, जीतन राम मांझी के बेटे हैं, सरकार मंत्री हैं कि एक सौ सैंतीस तो हम पाएंगे ही पाएंगे। तो ये जो शक्ति प्रदर्शन है ये किस लेवल तक जा पाता है, इस पे भी निगाहें होंगी। जी।
बिल्कुल, और ये जो अलग अलग कैलकुलेशंस दिखाई दे रही हैं दावों के भीतर, उनकी सच्चाई क्या है वो भी सामने आएगी।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।